आलू मटर की सब्ज़ी तो आपने कई बार खाई होगी, एक बार मेरे तरीके से आलू मटर की सब्ज़ी बना के देखिए, आप उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो आप इस रेसिपी को लास्ट तक ज़रूर देखना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये आलू मटर की रेसिपी कैसी लगी। ये सब्ज़ी बनाना बिल्कुल आसान है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए।
हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
aalu matar ki sabji बनाने के लिए यहाँ पे पाँच मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए, इनको मैंने छील के और धो के ले लिए। अब हम इसे टुकड़ों में काट के तैयार कर लेंगे। इसके हमें ज़्यादा छोटे टुकड़े नहीं करना है। यहाँ पे मैंने मीडियम साइज़ के आलू लिए और एक आलू के मैं आठ टुकड़े कर रही हूँ। अगर आपने बड़ी साइज़ के आलू लिए हैं तो आप आठ की जगह दस टुकड़े कर सकते हैं, या फिर आपने छोटे आलू लिए तो आप उसके सिर्फ चार टुकड़े कीजिए। हमें इसमें आलू की साइज़ को बड़ा रखना है। और ये देखिए, इसी तरह हमें सारे आलू को काट के तैयार कर लेना है। आलू हमारे कट के तैयार हो चुके हैं। हमने यहाँ पे एक कटोरी में पानी ले लिया और इन आलू को हम पानी में डाल के रखेंगे ताकि ये काले ना पड़े और इसमें जो स्टार्च वगैरह होता है वो भी निकल जाएंगे। तो यहाँ पे आलू को हम साइड में रख देंगे और एक कटोरी में हम मसाले घोल के तैयार करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक कटोरी ले ली, इसमें हम गर्म पानी ऐड करेंगे। गर्म पानी से हमारे मसाले जल्दी से फूल के तैयार होते हैं। तो मैंने यहाँ पे चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया, आधा चम्मच मैंने यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ले लिया कलर के लिए, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है और एक चम्मच मैंने नमक ले लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पे अमचूर पाउडर लिया है। नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। सभी मसालों को हम पानी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पे हमने गर्म पानी लिया तो मसाले हमारे जल्दी से फूल के तैयार हो जाएंगे। और यहाँ पे मैंने कढ़ाई रख दी है गैस पे और इसमें हम डालेंगे सरसों का तेल। तो मैंने यहाँ पे तीन चम्मच सरसों का तेल डाला। जैसे ही तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया तो मैंने यहाँ पे एक जीरा डाल दिया और यहाँ पे दो मैंने मीडियम साइज़ के प्याज लिए, इसको बारीक चॉपर से चॉप कर लिया और प्याज को हम डाल के अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर होने तक भून लेंगे। साथ में मैंने यहाँ पे दो हरी मिर्च लिए, इसको मैंने स्लाइस में कट किया और तीन से चार करी पत्ते डाल देंगे। इनको भी अच्छे से भून लेंगे प्याज के साथ। ध्यान रखना है कि प्याज को हमें अच्छे से भूनना है। सब्जी में जो टेस्ट आता है वो मसालों से नहीं आता, उनको अच्छे से भूनने से आता है। सब्जी में हम सिर्फ बेसिक मसाले यूज़ करते हैं, लेकिन अगर हम उन्हें अच्छे से भून के सब्जी बनाते हैं तो वो सब्जी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो ये देखिए प्याज हमारे भून चुके हैं। जो हमने मसाले घोल के रखा था वो पेस्ट हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डाल के फिर से इसमें डाल देंगे ताकि मसाले हमारे जले नहीं और अच्छे से पक के तैयार हो जाए। तो अब हम मसालों को एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और दो मिनट के लिए मसालों को प्याज के साथ पका लेंगे ताकि मसालों का जो कच्चा फ्लेवर है वो अच्छे से भुन जाए और सब्जी में कच्चा टेस्ट बिल्कुल ना आए। और यहाँ पे देखिए तेल अलग होना शुरू हो गया तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे टमाटर। मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, इसको भी मैंने बारीक चॉपर में चॉप करके डाला। आप चाहे तो इसे बारीक काट के डाल सकते हैं या फिर आप इसकी प्यूरी बना के भी डाल सकते हैं।
टमाटर डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तीन से चार मिनट के लिए पकने देंगे जब तक कि तेल इसमें से पूरी तरह से अलग होना शुरू नहीं हो जाता। और ये देखिए तेल टमाटर से अलग हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। जो हमने आलू भिगो के रखे थे उसका पानी हम हटा देंगे और आलू इसमें डाल देंगे। आलू को हमें प्याज टमाटर के पेस्ट के साथ तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भूनना है। यहाँ पे हम आलू को भून लेंगे तो सब्जी में एक अच्छा टेस्ट आता है। पानी हम इसमें बाद में ऐड करेंगे और ध्यान रखना है कि हमें इसमें गर्म पानी ऐड करना है। मैंने साइड में गर्म पानी चढ़ा दिया है और ये देखिए आलू को भूनते हुए हमें दो से तीन मिनट हो गए और ये देखिए आलू डालने के बाद भी इसमें फिर से तेल अलग होना शुरू हो गया है। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी मटर लिए है। यहाँ पे मैंने ताज़े मटर लिए, मटर भी हम इसके साथ ही डाल देंगे। अगर आप फ्रोजन मटर ले रहे हैं तो आप उनमें आप बाद में भी डाल सकते हैं। मटर भी साथ में ही पक जाएंगे आलू के साथ। और ये देखिए आलू और मटर अच्छे से मिक्स हो गए। आप चाहे इसे सूखी सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो ढक के पका लीजिए, बिना पानी डाले ये सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो मैं यहाँ पे ग्रेवी वाली बना रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ गिलास के लगभग पानी डाल दिया है। अभी हम इसमें पानी कम ही रखेंगे, बाद में ज़रूरत के हिसाब से और डाल देंगे। और पानी में एक अच्छे से उबाल आने के बाद हम इसे 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकने देंगे। ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम मीडियम रखनी है और ढक के पकाएंगे ताकि हमारे आलू है वो जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। और 10 मिनट हो गए हैं और ये देखिए पानी भी अभी इसमें काफ़ी कम हो गया है। तो एक बार हम सब्जी को चला लेते हैं और आलू हमारे हल्के से सॉफ्ट हो गए हैं। अभी अभी पाँच मिनट ही हुए हैं और मैंने बीच में इसको एक बार चेक कर लिया है और अब लगभग दस मिनट हो गए हैं, आलू हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। ये देखिए आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि आलू कितने सॉफ्ट हो गए हैं। मसाला भी हमारा अच्छे से इसमें लग चुका है। तो अब हम, मैं देखिए आपको एक आलू तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए आलू पूरी तरह से सॉफ्ट हो चुके हैं। आप एक बार इस तरीके से सब्ज़ी बना के देखिए, आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। तो अब हम क्या करेंगे, इसमें से आधे आलू को मैश कर लेंगे, इससे कि सब्ज़ी से पानी अलग नहीं जाएगा और ग्रेवी हमारी काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से हमें आलू को किसी मैशर से या फिर आप चाहे तो चम्मच से भी इसको मैश कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधे आलू को मैश कर लिया और आधे आलू को मैंने ऐसे ही रखा है। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे फिर से। पहले हमने जो पानी डाला था वो सिर्फ आलू और मटर को पकाने के लिए डाला था और अब हम अपने हिसाब से ग्रेवी हमें जितनी गाढ़ी या पतली रखनी है उस हिसाब से पानी ऐड करेंगे। तो ये देखिए आधे आलू मैश हो गए हैं और आपको देख के ही पता चल रहा होगा कि ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी हो गई है। तो अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एक गिलास के समथिंग इसमें पानी डाल दिया है और अब हम सब्जी में एक अच्छे से उबाल आने देंगे। जैसे ही सब्जी में उबाल आ जाएगा हम इसमें ऐड कर देंगे गरम मसाला। वैसे तो गरम मसाला सब्जी के बनने के बाद डालते हैं, मैंने यहाँ पे इसी टाइम डाल दिया ताकि गरम मसाले का एक अच्छा सा फ्लेवर सब्जी के अंदर ऐड हो जाए। और ये देखिए गरम मसाला डालने के बाद हम सब्जी को एक बार चला लेंगे और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे कटा हुआ हरा धनिया। हरा धनिया भी हम इसी टाइम डाल देंगे ताकि सब्जी में एक अच्छा सा फ्लेवर आए।
और सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे फिर से ढक के पाँच मिनट के लिए पका लेंगे ताकि जो हमने ग्रेवी बनाई है वो अच्छे से गाढ़ी हो जाए। पाँच मिनट हो गए हैं और ये देखिए हमारी मज़ेदार सी आलू मटर की सब्ज़ी बन के तैयार हो गई है। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और सब्ज़ी को सर्व कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप पूरी पराठे, रोटी किसी के साथ सर्व कीजिए, आपको ये सब्ज़ी बहुत पसंद आएगी। इसे बनाना बिल्कुल आसान है और इसका टेस्ट कई गुना अच्छा आएगा। आप एक बार बना के ज़रूर देखिए। उम्मीद है आपको ये आलू मटर की रेसिपी पसंद आई होगी। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसे लगी। अगर आप कोई और रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। रेसिपी पसंद आए तो अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।